Hello friends, welcome to my channel Sia's world. Friends, आज मैं रिव्यू करने वाली हूँ Just Herbs की Honey facial massage gel का। इससे पहले की वीडियो में मैंने Fagel instant glow beauty gel का रिव्यू किया था। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आप मेरे चैनल पर जाकर उसका रिव्यू चेक कर सकते हैं। एंड आज मैं आपको बताऊंगी कि Honey Gel में और इंस्टेंट ब्यूटी जेल में क्या डिफरेंस है एंड इसे आपको किस तरह से यूज़ करना है। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं मेरे हाथ में ये छोटी सी पैकेजिंग है। तो इसकी जो क्वांटिटी है वो 15 ग्राम है। इसे मैंने स्मिटन से मंगवाया था। इसकी जो प्राइस है वो 115 रुपीज़ है, लेकिन इसकी जो एक्चुअल आती है क्वांटिटी वो 100 ग्राम है और उसकी प्राइस 625 रुपीज़ है। तो ये जो जेल है ये facial massage gel है, जैसा कि आप देख सकते हैं। एंड ये कुछ इस तरह की जेल है। सी फ्रेंड्स, ये एक आपको आई थिंक ऑरेंज नहीं दिख रही, आपको येलो दिख रही होगी, बट ये थोड़ी सी ऑरेंज टाइप की जेल है। तो ये एक लाइट ऑरेंज कलर की जेल है एंड इसके अंदर जो इंग्रेडिएंट्स दिए गए हैं वो है honey, almond oil, vegetable glycerine, aloe vera leaf juice, herbal colour. And friends, ये paraben and mineral oil free है। तो चलिए फ्रेंड्स, इसका टेक्सचर मैं आपको दिखा देती हूँ। तो ये एक facial massage gel है एंड फ्रेंड्स आप देख सकते हैं इसका जो टेक्सचर है काफ़ी लाइट है। इसे हर एक स्किन टाइप वाला यूज़ कर सकता है, बट ये भी स्पेशली ऑयली स्किन वालों के लिए ज़्यादा वर्क करेगी, लेकिन मैं कहूँगी कि इसे ड्राई स्किन वाले भी यूज़ कर सकते हैं। इस जेल में एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज़ दी गई हैं जो कि आपके रिंकल्स, ब्लेमिशेस को कम करेगी। एंड फ्रेंड्स, ये आपकी स्किन की इलास्टिसिटी को इम्प्रूव करेगी, स्किन को मॉइस्चराइज एंड हाइड्रेटेड रखेगी। ये आपकी स्किन को सॉफ्ट एंड स्मूथ भी बनाएगी। एंड ये जो जेल है इसे आप अपने फेशियल में भी ऐड कर सकते हैं, आप चाहें तो इसे अपने डेली रूटीन में भी शामिल कर सकते हैं। तो ये जो जेल है ये प्रॉपरली एक मसाज जेल है, लेकिन जैसे कि मैंने आपको पहली वीडियो में फेजल ब्यूटी जेल दिखाई थी तो वो वाटर बेस्ड जेल है जो कि स्पेसिफिकली ऑयली स्किन या कॉम्बिनेशन स्किन वालों पर ही ज़्यादा वर्क करेगी। लेकिन ये वाली जो जेल है ये मैं कहूँगी कि ऑयल स्किन टाइप के लिए वर्क करेगी। तो इसे स्किन में एब्जॉर्ब होने में थोड़ा सा टाइम लगता है बिकॉज ये एक मसाज जेल है। तो ये मसाज जेल थोड़ी सी स्टिकी होने वाली है, बट जैसे कि मैंने आपको ब्यूटी जेल दिखाई थी तो वो बिल्कुल भी स्टिकी नहीं थी बिकॉज वो वाटर बेस्ड जेल थी। एंड फ्रेंड्स, ये एक मसाज जेल है तो इसके बाद आपको फेस वॉश करना ही पड़ेगा। आप इसे अपनी फेशियल रूटीन में शामिल कर सकते हैं। वीक में एक बार मैं इसे यूज़ कर रही हूँ। मैं अपने फेस को कच्चे दूध से साफ़ करके फिर इसके साथ पाँच से सात मिनट इसकी मसाज करती हूँ। उसके बाद इसे क्लीन करके फिर मैं Just Herbs का ही anti tan rose face pack आता है उसे अप्लाई कर लेती हूँ। तो उसकी वीडियो भी फ्रेंड्स मैंने अपने चैनल पर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दिया है, आप चाहें तो वहाँ चेक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आपकी अगर स्किन किसी भी टाइप की है तो आप इस जेल को यूज़ कर सकते हैं। इससे आपकी स्किन की इलास्टिसिटी भी बढ़ेगी, आपकी स्किन ग्लो करेगी और फ्रेंड्स आपकी स्किन सॉफ्ट एंड स्मूथ भी होगी। तो ये थी फ्रेंड्स मेरी आज की वीडियो आपके लिए। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए या यूज़फुल लगे तो लाइक कर दीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा and also press the bell icon button, जिससे मेरे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। एंड यस फ्रेंड्स, मुझे फेसबुक एंड इंस्टाग्राम पेज पे भी फॉलो कीजिएगा, मैं उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you friends, bye bye.